Welcome to Kotli film. Hello everyone, so finally आज हमारी मेटियोर डिलीवर हो चुकी है। सो, आज हम बात करने वाले हैं meteor 350 के कुछ इम्पोर्टेंट pre delivery गाइड के बारे में। So let's start. Delivery लेने से पहले हमारे नाम पे जो Chassis Number है और इंजन नंबर एलोकेट हुआ है उसके बारे में जानकारी होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Chassis Number से हमें हमारे गाड़ी का मैन्युफैक्चरिंग मंथ और ईयर पता चलता है। सो, उसके बारे में जानकारी होना इम्पोर्टेंट है। सो, आप देख सकते हैं Chassis Number total 17 digits का रहता है। मेटियोर के केस में वो हमारे हेडलाइट के पीछे जो हैंडल का बार रहता है तो वो वहाँ पे वर्टिकल वर्टिकली प्रिंटेड होता है।
सो आप देख सकते हैं, ये रहा हमारा सैंपल Chassis Number. सो यहाँ पे टोटल सेवनटीन डिजिट्स है। सो चलिए इसको डिकोड करते हैं हम अब। सो स्टार्टिंग के तीन डिजिट्स हमें क्या बताते हैं? सो ये बताते हैं मैन्युफैक्चरर्स कोड, हर कंपनी का अलग अलग रहता है। जे हमें बताता है कि इंजन की फैमिली कौन सी है। उसके बाद आता है थ्री, तो ये बताता है कि हमारे इंजन की कैपेसिटी कितनी है, मतलब कितने सीसी का इंजन रहेगा। ये ए उसके बाद का बताता है हमारा इंजन एयर कूल्ड है, ऑयल कूल्ड है। सो मेटियोर एयर कूल्ड है, सो एयर है। उसके बाद फाइव, फाइव हमें बताता है type of transmission, I mean कितने गियर्स है हमारे गाड़ी में। उसके बाद आता है F, type of fuel. So हमारी फ्यूल और मतलब आई मीन हमारी गाड़ी फ्यूल से चलती है तो यहाँ पे एफ आता है। उसके बाद है एल, एल डिनोट करता है हमारे गाड़ी का मंथ ऑफ मैन्युफैक्चर। सो अब वो कैसे आता है? सो royal enfield की तरफ से हमें एक सीरीज़ दी है जो इंडिकेट करती है कि हमारे गाड़ी का मंथ कौन सा है। सो आप देख सकते हैं, सो ए इंडिकेट करता है जनवरी, एच इंडिकेट करता है अगस्त, के इंडिकेट करता है सितंबर और एन इंडिकेट करता है दिसंबर। सो इस तरह से एल, सो एल हमारा इंडिकेट करेगा अक्टूबर। उसके बाद आता है एम, एम इंडिकेट करता है हमारा ईयर ऑफ मैन्युफैक्चर।
सो ईयर ऑफ मैन्युफैक्चर भी उसी तरह मंथ की तरह ही डिकोड किया जाता है royal enfield की तरफ से। सो 2020 डिनोट करता किया जाता है एल से, 2021 एम से और उसके बाद 2022 एन से। सो, यहाँ पे एम है, सो हमारी गाड़ी का मैन्युफैक्चरिंग ईयर है 2021। उसके बाद आता है टू, ये होता है मैन्युफैक्चरिंग प्लांट का कोड। सो हमारी गाड़ी कौन सी प्लांट से मैन्युफैक्चर हुई है, सो ये डिनोट करता है। सो जनरली ओरागोदम और चेन्नई, ये दो जगह पे royal enfield की गाड़ियाँ बनती है। सो यहाँ पे टू डिनोट कर रहा है, सो हमारी गाड़ी वल्लम से मैन्युफैक्चर हुई है, सो चेन्नई। और हमारे जो Chassis Number के लास्ट सिक्स डिजिट्स रहते हैं वो हमारा यूनिक Chassis Number रहता है, उसको हम प्रोडक्ट सीरियल नंबर भी बोल सकते हैं या फिर उसका आईडी, हमारे चासी का आईडी। सो ये रहा टोटल एनकोडिंग हमारे royal enfield meteor 350 के Chassis Number का।
delivery से पहले आप अपनी गाड़ी का Chassis Number और इंजन इंजन नंबर शोरूम से ले सकते हो। उससे आपको ये सब चीज़ें पता चलेगी कि आपकी गाड़ी मैन्युफैक्चर कब हुई है। सो ये एक पॉइंट मैं PDI में ऐड करना चाहूँगा। इसी तरह हम हमारे टायर्स की भी मैन्युफैक्चरिंग डेट पता कर सकते हैं। सो, और भी PDI में पॉइंट्स है बहुत सारे, सो, वो हम अलग videos में बनाएंगे। सो, ये video आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि कोई बंदा अगर मेटियोर ले रहा है या लेने की सोच रहा है तो उसके लिए ये हेल्पफुल रहेगा। सो, ये एक सैम्पल स्नैपशॉट है Chassis Number का। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe to the channel. Thanks.